अगर आपकी गर्दन काली हो गई है तो उससे आप कैसे चुटकारा पा सकते हैं जी हाँ आज हम बात करेंगे कि गर्दन के कालीपन को दूर करने के लिए अब कौन से घरेलोन उसको का इस्तमाल कर सकती है क्योंकि चहरे की खुबसूरती में गर्दन की एक एहम भूमिका होती है अक्सर हम हमारा चहरा सुंदर करने के लिए तरह तरह के फेस पैक्स, ओइल्स, क्रीम्स और बहुत सारे प्यूटी प्रोडक्स लगाते हैं पर गर्दन को हम हमेशा नजर अंदाज कर देते हैं जिसके वज़े से गर्दन का रंग हमारे चहरे के रंग से मैच नहीं होता और हमारी खुबसूरती ठीकी पढ़ जाती है कभी-कभी गर्दन को ठीक से साफ ना करने के वज़े से भी गर्दन काली हो जाती है तो चलिए देखते हैं कि हम कैसे इसको साथ कर सकते हैं पर इस वीडियो को आगे देखने से पहले मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और सब्सक्राइब के साइड में जो बेल बटन है उसे दबाना बिलकुल न भूलें क्योंकि इससे आपको मेरे नए ब्यूटी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे तो पहला उपाय है जिसके लिए आपको चाहिए नीमबू नीमबू में विटमिन C होता है और इसमें ब्लीचिंग प्रॉपरटीज भी होती है जो हमारे चहरे की तवचा या फिर गर्दन की तवचा को लाइटन करने में मदद करती है इसलिए आपको नीमबू को दो भागों में कट कर लेना है और एक भाग के मदद से आपकी गर्दन पर उसको अच्छे तरह से गिस गिस के और रगड रगड कर गर्दन साफ कर लेनी है कहीं अगर आपकी स्किन ज्यादा सेंसिटिव है तो आप डिरेक्ली नीमबू का इस्तमाल ना करें आप नीमबू के रस में थोड़ा सा गुलाब जल मिक्स करें और इस मिश्रेंट को आपकी गर्दन के स्किन पर लगा लीजी ये उपाई को आप रोजाना भी कर सकती है और इससे आपकी गर्दन का कालापन जरूर दूर होगा दूसरा उपाय है जिसके लिए आपको चाहिए बेसन बेसन हमारी त्वचा के लिए बहुत ही फाइदे मंद होता है क्योंकि इसमें स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज होती है और मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज भी होती है इसके वज़े से हमारी त्वचा फैर हो जाती है तो इस पेसन का उपयोग आप नैचरल स्क्रब के तरह कर सकती है इसके लिए आप एक चमच बेसन ले उसमें चुटकी बर हल्दी डाले और रोज वाटर मिलाकर उसका पेस्ट तयार कर ले इस पेस्ट को आप अपनी गर्दन पर लगाएं और इसे सुखने के लिए छोड़ दें इससे आपके गर्दन पर जो भी डेड़ स्किन जमा हो गई है वो निकल जाएगी और आपके गर्दन की तवचा साफ और सुन्दर लगेगी मेरा तीसरा उपाय है जिसके लिए आपको चाहिए आलू आलू में bleaching properties होती है जिसके वज़े से ये हमारे स्किन के रंग को गोरा बना देता है तो ये उपाय करने के लिए आप आलू के slices कट कर ले और इस slice को अपने गर्दन पर अच्छे से रगड रगड कर साफ कर ले अगर आप slice इस्तिमाल नहीं करना चाहती है तो आप आलू का paste या फिर आलू का रस भी निकाल के उसे अपने गर्दन पर मसाज करें मसाज करने के बाद आप उस रस को थोड़ी देर के लिए अपने गर्दन पर ही छोड़ दें आप इस उपाय को रोजाना भी कर सकती हैं अगर रोजाना करना पॉसिबल नहीं है तो हफते में 3-4 बार इस उपाय को पका करें आपकी गर्दन का रंग मिखरने लगेगा और इसका कालापन भी एकदम दूर हो जाएगा तो फ्रेंड्स कैसे लगे आपको आज के ये 3 टिप्स अगर पसंद आये हैं तो वीडियो को लाइक करना तो बनता है और अगर कहीं आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और सब्सक्राइब के साइड में जो बेल बटन है उसे दबाना बिलकुल ना भूलें आप इस वीडियो को फेस्बूप वाटसेप पर अपने फ्रेंड्स के साथ शेर भी कर सकते हैं तो मैं मिलती हूँ आपसे मेरे अगले वीडियो में ऐसे ही कुछ असरदार टिप और रेमेडिस के साथ तब तक के लिए बाबाई